तो ये हमारे चैप्टर का नाम है skewness, Hindi में विषमता। इस चैप्टर को समझने से पहले, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ ना न्यूमेरिकल क्वेश्चन तो आते हैं, इसके अलावा BCom BBA के अंदर business statistics से बहुत सारे थ्योरी क्वेश्चंस भी आते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट पूछ लेते हैं ना, और अच्छे नंबर के क्वेश्चंस होते हैं, टेन मार्क्स के, फिफ्टीन मार्क्स के, depend on your paper pattern. तो इसलिए ओनली न्यूमेरिकल ही नहीं, उस चैप्टर के बारे में आपको पता होना चाहिए, उस चैप्टर का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, वो चैप्टर है क्या वो पता होना चाहिए, है ना। ओनली फॉर्मूला लगा के क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो उससे तो वो रट्टा मारा जाएगा, है ना। तो चलिए पहले हम आज के लेक्चर में समझेंगे कि skewness क्या है। अब skewness को समझने से पहले आपको दो चैप्टर के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए जो हम कर चुके हैं। एक करा हमने measures of central tendency, measures of central tendency. जब हमने ये चैप्टर करा था ना, मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, ठीक है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए क्या है, और मैंने बहुत अच्छे से बताया था इसके फर्स्ट लेक्चर के अंदर। फिर हमने चैप्टर किया measures of dispersion, of dispersion, ठीक है, ये चैप्टर के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि ये चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्या है, बेस क्या है। फिर हमारा थर्ड नंबर आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो skewness. तो आप बोलोगे सर वो पिछले चैप्टर से इसका कोई कनेक्शन है? बिल्कुल कनेक्शन है, सीधा कनेक्शन है। अगर पिछला दो समझ में आया है, उनका मीन क्या है वो समझ में आया है, तभी तो आज वाला समझ में आएगा ना। Skewness, measures of central tendency के अंदर हम एक ऐसी वैल्यू कैलकुलेट करते थे, चाहे अर्थमेटिक मीन के जरिए, चाहे मीडियन के जरिए, चाहे मोड के जरिए, है ना, चाहे क्वार्टाइल वगैरह, परसेंटाइल, डेसाइल वगैरह सब कैलकुलेट करें हमने। वो सारे के सारे एक ऐसी वैल्यू हमारे पास आती थी जो उस सीरीज को क्या करती थी, रिप्रेजेंट करती थी, है ना, उसके सेंटर पॉइंट को बताती थी एक तरह से। तो उसको बोलते हैं मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। तो इसके अंदर जैसे हमारा अर्थमेटिक मीन हो गया, मीडियन हो गया, ठीक है, और मोड हो गया। अगर मैं मोटा मोटी इन तीनों को लूं तो ये तीनों क्या थे, तीनों को हम इससे कैलकुलेट करते थे measures of central tendency chapter के अंदर, और ये तीनों के तीनों अपनी सीरीज को रिप्रेजेंट करते थे, है ना, एक एवरेज बताते थे। ये सारे के सारे क्या एवरेजेस हैं, एवरेजेस जो आपको सीरीज दे रखी है उसका ये एवरेज है। और मैंने अच्छे से बताया, गांव का एग्जाम्पल लेके बताया था कि गांव की, ये गांव की जो एवरेज इनकम है वो है मंथली दस हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये, एग्जाम्पल के लिए ten thousand rupees monthly average income है। तो ये एवरेज आ गया, सभी पर्सन की ये इनकम थोड़ी होगी, लेकिन किसी की थोड़ी ज़्यादा होगी, किसी की कम होगी, ये एवरेजेस। फिर हमने देखा कि चलो हमने एवरेज तो निकाल लिया, लेकिन वो एवरेज जो है क्या वास्तव में अपनी उस सीरीज को, अपने उस डेटा को रिप्रेजेंट कर पाता है?
कर पाता है या नहीं कर पाता है, ये चेक कैसे करें। तो उसके अंदर हमारा चैप्टर आया फिर measures of dispersion. Measures of dispersion, dispersion word का मतलब होता है फैलाव, यानी कि वो जो एवरेज निकला है वो एवरेज अपर साइड में या लोअर साइड में कितना फैलेगा। वैसे जैसे गांव की इनकम एवरेज दस हजार पर पर्सन है, अब वो कितना ऊपर और नीचे हो सकती है, सबकी तो दस हजार नहीं होगी, कुछ लोगों की हो सकती है ग्यारह हो, बारह हो, पंद्रह हो, कुछ लोगों की हो सकती है आठ हो, सात हो, छह हो। तो केवल इतना ही फैलाव है तो, तो एकदम सही है वो एवरेज हमारा। लेकिन अगर फैलाव बहुत ज़्यादा है, किसी की इनकम दस हज़ार है, किसी की एक लाख भी है, ऐसे पर्सन भी है, किसी की जीरो भी है, बेरोजगार भी बैठे हैं, तो वो फैलाव बहुत ज़्यादा हो गया। इसका मतलब वो एवरेज फिर अपनी सीरीज को अच्छे से रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा है। तो कोई भी हम जो एवरेज निकाल रहे हैं वो एवरेज अपनी सीरीज को अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये पता करना, पता चलता हमें जब हम कैलकुलेट करते हैं मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन के अंदर। और इसके अंदर हमने आपको पता है बहुत सारे मेथड्स करे। सबसे पहले रेंज वाला मेथड करा, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाला, है ना। वो इसके अलग-अलग तरीके थे कि मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन को कैसे पता किया जाए कि वो उस, आ, एवरेज का जो फैलाव है उस सीरीज का, उस एवरेज से कितना ज़्यादा है या सही है, प्रेजेंट कर रहा है नहीं कर रहा है वो एवरेज अपनी सीरीज को, ये सब हम देखते थे। ठीक है, ये अच्छे से समझ चुके हैं, मैं यहाँ रिवाइज करा रहा हूँ आपको। अब आता हमारा skewness. skewness आपको ये बोलता है कि चलो आपने एवरेज देख लिया, आपने जो है उसका डिस्पर्जन देख लिया, उस सीरीज का फैलाव कितना है वो देख लिया, वो एवरेज सही से रिप्रेजेंट कर रहा है नहीं कर रहा है वो देख लिया, यहां तक तो सही है। skewness हमको ये बोलता है कि जो आपका डेटा, में बोलते हैं स्वरूप कैसा है, है ना, उस डेटा की सीरीज का स्वरूप कैसा है, किसका, वो जो डेटा की सीरीज दे रखी है आपका, उसका स्वरूप कैसा है। स्वरूप मतलब उसका आकार प्रकार कैसा है, वो किस तरीके से है। अब दो तरीके से हो सकता है। एक होता है ये जो डेटा का सीरीज है, एक हो सकता है समेटिक, समेटिकल और असमेटिकल। अब सबसे पहले इसका मतलब समझो, असमेटिकल और समेटिकल का मतलब है ना, उस डेटा जो सीरीज है वो समेटिकल है या असमेटिकल है। अगर वो डेटा की जो सीरीज है वो समेटिकल है, है ना, तो समेटिकल मतलब क्या होता है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए कोई डेटा की सीरीज है वो इस तरीके से काम करती है, हंड्रेड, हंड्रेड से हो गया फिर थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड से हो गया फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड से हो गया वो सेवन हंड्रेड, ये इसका मैक्सिमम पॉइंट आ गया। तो ये बढ़ी कैसे देखो, इंक्रीज कैसे हुई, ठीक है, और उसके बाद डिक्रीज कैसे हो रही है वो भी देखो, डिक्रीज कैसे हो रही है वो भी देखो। तो डिक्रीज हो रही है फॉर एग्जाम्पल के लिए यहां से सेवन हंड्रेड के बाद में वापस फाइव हंड्रेड, फिर थ्री हंड्रेड, फिर टू हंड्रेड और फिर वापस हंड्रेड। तो ये जो डेटा की सीरीज है ये कौन सी है, ये समेटिकल है। इसको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन।
तो अगर आपका डेटा ऐसा है, जैसे बढ़ कितना रहा है यहां पर देखा 100 से कितना 300 हुआ, तो गैप कितना है इसके बीच का, देखा आपने 200 का गैप है, ठीक है, कितना का है 200 का है। मैं पेन चेंज कर लेता हूं एक सेकेंड ताकि आपको और अच्छे से दिख जाए। 100 से 300 तो गैप कितना है 200, मतलब 200 से बढ़ा, फिर वापस 200 से बढ़ा, फिर वापस और 200 से बढ़ा, तो 200 200 से बढ़ रहा है। तो एक उसका जो परसेंटेज है बढ़ने का, इंक्रीज का, है ना, वो सेम है। देखो आप 200 200 200, तो ये समेटिकल है। ये, ये जो डेटा सीरीज है ये समेटिकल है। क्यों? क्योंकि एकदम अच्छे से उसी सीरीज में बढ़ रहा है और वापस उसी में कम हो रहा है, इसीलिए समेटिकल है। देखो वापस कम कैसे हुआ, 200 से कम हुआ, फिर 200 से कम हुआ, फिर किससे कम हुआ, 200 से कम हुआ। ये 200 यहां से हटा देता हूं, सीधा यहां 100 आ जाएगा। हम्म। तो जो पॉजिटिव चीज थी और जो वापस नेगेटिव चीज हुई है, पहले बढ़ा मैक्सिमम पॉइंट पे गया, फिर नीचे कम हुआ, ये समेटिकल ऑर्डर में हुआ है, इसको बोलते हैं समेटिकल ऑर्डर। अगर समेटिकल अगर डेटा सीरीज है आपकी इस तरीके से है जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, जरूरी नहीं है 200, वो कोई भी डेटा हो सकता है, लेकिन आप समझ गए होंगे, तो फिर यहां पर skewness का प्रॉब्लम नहीं है। यहां पर अच्छा है, वो एकदम, आ, डेटा जो है वो बढ़िया है, वो अपनी सीरीज को अच्छे से रिप्रेजेंट भी कर रहा है और ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। skewness तब आता है जब आपका जो, आ, डेटा है वो असमेटिकल ऑर्डर में हो। असमेटिकल ऑर्डर का मतलब क्या हो गया, जैसे यहां देखो असमेटिकल का मतलब हो गया 100, 100 से हो गया फिर 400, 400 से हो गया फिर 500, ऐसे, फिर उसके बाद कम हो गया, आ, आपका 700 हो गया, फिर उसके बाद में 700 से सीधा जो है आपका आ गया 300 और फिर हो गया 100। अब देखो यहां पर ये कितना 300 का गैप है, यहां पर कितना हो गया 100 का, फिर यहां कितना हो गया 200 का, फिर वापस कम कितने से हो गया 400 से, और फिर कितने से हो गया 200 से। तो ये देखो ये असमेटिकल ऑर्डर हो गया, ये डेटा सीरीज का कौन सा ऑर्डर हो गया, असमेटिकल ऑर्डर हो गया। तो skewness यहां पर पाया जाएगा, इसी चीज को skewness बोलते हैं। अगर बहुत सारे जो, अ, प्रोफेसर है उन्होंने डेफिनेशन दी ना, उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई skewness. उन्होंने यही बोला कि जब डेटा असमेटिकल ऑर्डर के अंदर होता है तो वहां पर skewness होती है और वो हमें पता करनी होती है। तो इसका मतलब हम ये कोशिश कर रहे हैं पता करने की जो वो डेटा सीरीज है वो सिस्टमेट, समेटिकल है या असमेटिकल है, ये पता करने के लिए हम skewness वाला चैप्टर पढ़ते हैं और skewness को जानते हैं। फर्स्ट हमारा जो कि है समेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन। ये जो समेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है इसको Hindi सॉरी नॉर्मल लैंग्वेज में नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ skewness नहीं होती है, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो आपको पता करना होगा कि skewness है या नहीं है, समेटिकल में नहीं होती। इसको अगर आप ग्राफ भी दिखाओगे तो इस तरीके से बनता है। देखो अभी मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया था, अब थोड़ा सा यहाँ अच्छे से समझो। देखो फिर एंड में मैं एक कंपेरिजन भी बता दूंगा आपको। अब इसमें क्या होता है, जो आपका ग्राफ बनता है वो क्या होता है, जो आपकी सीरीज है ना वो पॉजिटिव वे में इंक्रीज होती है, पॉजिटिव वे में एक अपने मैक्सिमम पॉइंट पे जाती है, फिर उसी तरीके से वापस नीचे आती है। इस तरीके से देखो, जिस तरीके से बढ़ी मैक्सिमम पॉइंट पे गई उसी तरीके से नीचे आ गई, ठीक है। और अभी मैंने एग्जाम्पल भी दिया था, जैसे टू टू हंड्रेड से वो बढ़ रहा था, है ना, दो सौ दो सौ से बढ़ रहा था और वापस टू टू हंड्रेड से ही वो डेटा क्या हो रहा था, कम हो रहा था। एक सेकेंड, हाँ हो गया। तो ये जो है ये ऑर्डर, ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है, ये जो आपको कर्व दिख रहा है, ये समेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन या नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जांपल है। यहां पर skewness नाम की चीज नहीं होती है। और इसके अंदर एक चीज आप ध्यान रखना, इसमें क्या होगा, जो हमारा अर्थमेटिक मीन है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। अर्थमेटिक मीन जो होता है, अर्थमेटिक मीन और तीन चीजें हैं, मीडियन और मोड। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर अर्थमेटिक मीन, मीडियन और मोड, ये हमेशा तीनों इक्वल रहते हैं। चाहे आप अर्थमेटिक मीन निकालोगे, अगर आप मोड निकालोगे, अगर आप मीडियन निकालोगे, ये सब के सब क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं, यानी कि बराबर रहते हैं, इसमें किसी प्रकार का कोई डिफरेंस नहीं होता है। ओके, अब आते हैं बेटा हम आ, इसके बाद सिस्टमेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बाद में हमारा असिस्टमेटिकल जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसकी ओर। असिस्टमेट्रिकल, समेट्रिकल, सॉरी असमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन, सिस्टमेटिकल नहीं है, समेट्रिकल, असमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। असमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर फर्दर फिर दो पॉइंट होते हैं, ये है positive distribution, positive positive distribution, Hindi में धनात्मक वितरण बोल सकते हैं। अब इसका भी देखो चार्ट, ये देखो, ये कुछ इस तरीके से होता है, ये आपका वही एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ठीक है। अब ये कैसे होता है, इसमें क्या होता है, जो आपका कर्व है, जो आपका बढ़ना है, जो आपकी इंक्रीज होती है सीरीज, वो बहुत फास्ट हो जाती है एकदम से, ठीक है। फिर मैक्सिमम पॉइंट पे जाती है, फिर जो कम होती है ना वो फिर धीरे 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 ऐसे कम होती है। थोड़ा सा और अच्छे से बना देता हूँ, एकदम से बढ़ेगी, मैक्सिमम पॉइंट पे जाएगी, फिर ऐसे धीरे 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 कम होगी। ये पॉजिटिव है, इसको कौन सा बोलेंगे, पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, यहां पर पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर क्या होता है, जो आपका अर्थमेटिक मीन है वो मीडियन से और आपके मोड से हमेशा ज्यादा होता है, है ना। Arithmetic mean is more than from median and mode, ये ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट आता है फिर हमारा पॉजिटिव के बाद में नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन, वो इसी के अंदर है ना, असिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन का ही पॉइंट है। फर्स्ट है पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन, सेकंड है नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन। तो बी पॉइंट आ जाएगा आपका नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन। एक सेकंड बचा है, बी नंबर। हम्म, अब ये कैसे होता है देखो, ये हम कर्व बनाते हैं, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ठीक है। अब ये कैसे होगा, ये क्या होगा, बढ़ेगा बहुत धीरे धीरे, इंक्रीज तो धीरे धीरे होगा, ठीक है, मैक्सिमम पॉइंट पे जाएगा फिर गिर जाएगा एकदम नीचे ऐसे। तो ये हो गया आपका नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन। ये कौन सा हो गया, नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन। ये भी असिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका है। और पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन और नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन दोनों के अंदर skewness होगी ही होगी, क्योंकि एक तो तेजी से बढ़ेगा फिर धीरे धीरे कम होगा, तो सेम नहीं होगा वो, और या फिर बहुत धीरे धीरे बढ़ेगा और तेजी से कम हो जाएगा, तो वहां पर भी skewness होगी। ओके, तो अब मैं आपको यहां पर एक टेबल बना के अच्छे से इसको बताता हूं, लेकिन उससे पहले ये चीज लिख लीजिए कि जो नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन होगा इसके अंदर जो हमारा अर्थमेटिक मीन होगा वो अर्थमेटिक मीन आपका मीडियन से और मोड से हमेशा कम होगा। So arithmetic mean is lower than from median and mode. Okay, आया समझ में बेटा, बताओ। और अगर तीनों को एक साथ बना के बताऊं मैं आपको तो देखो कैसे बनेगा। हम एक लेते हैं, यहां पर कर्व बनाते हैं तीनों का एक साथ में, कंपैरिजन दिख जाएगा आपको साफ साफ, ठीक है। देखना एक्स वाई, एक तो होगा ये, ठीक, एक होगा ये देखो, ठीक है, और एक होगा आपका ठीक है, मैंने थोड़ा सा ट्राई किया है। सो, ये जो है आपका ये वाला कौन सा, ये ये है नॉर्मल या फिर सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। और ये वाला जो है ये कौन सा है, ये है बेटा आपका पॉजिटिव, कौन सा है, पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन। और जो इधर झुका हुआ है ये कौन सा है, ये है नेगेटिव। दोनों की दोनों नेगेटिव और पॉजिटिव कौन से होते हैं, असिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं। तो ये ठीक है, मैंने ट्राई किया आपको इनके बीच के डिफरेंस बताना। ये देखो सेम बढ़ा सेम कम हुआ, तेजी से बढ़ा धीरे धीरे कम हुआ, ये तेज धीरे धीरे बढ़ा और तेजी से कम हो गया। अब यहां से समझना, ये दे रखा आपको एक्स, ठीक है। अब हम skewness जब पता करते हैं ना तो skewness किसमें पता होती है, एक्स में नहीं एफ में। एफ मतलब फ्रीक्वेंसी में, ये हमेशा ध्यान रखना। जब भी skewness हम इतनी, इतनी देर जो बातें कर रहे थे ना skewness कैलकुलेट करने के लिए जो डेटा देख रहे थे वो हम उसकी फ्रीक्वेंसी देख रहे थे, एक्स वैल्यू नहीं देखनी होती है, ओके ठीक है। तो देखते हैं, मान लेते हैं एक फ्रीक्वेंसी है ये, आपकी फ्रीक्वेंसी क्या है, आपकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ऐसे है, आपकी फ्रीक्वेंसी स्टार्ट होती है हंड्रेड से, फिर वो बढ़ के हो जाती है थ्री हंड्रेड, फिर वो बढ़ के हो जाती है फाइव हंड्रेड, फिर बढ़ के हो जाती है सेवन हंड्रेड, उसके बाद में वो कम होती है। कम कैसे होती है वापस फाइव हंड्रेड, ये मैक्सिमम पॉइंट आ गया, फिर थ्री हंड्रेड और फिर हंड्रेड। अब आप मुझे बताओ ये कौन सा, आ, जो ये फ्रीक्वेंसी है ये कौन सी वाली है, अगर skewness के हिसाब से अगर हम देखें तो ये कौन सी वाली है फ्रीक्वेंसी, ये जो फ्रीक्वेंसी है क्या इसमें skewness है? तो मैंने बताया था ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, इसलिए यहां पर फ्रीक्वेंसी नहीं होगी। यहां पर क्या है, लैक ऑफ, यहां पर जो है skewness नहीं होगी, यहां पर लैक ऑफ skewness है, skewness का यहां पर अभाव है। तो देखो यहां पर हम लिखते हैं, कंक्लूजन तो हमको देना ही है ना। तो देखो सबसे फर्स्ट हमारा पॉइंट, यहां skewness कौन सा है, तो यहां क्या है, lack of skewness, lack of skewness, यहां पर जो है skewness का अभाव है, क्योंकि ये कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है, ये हो गया आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, है ना। तो यहां पर एक लाइन लिख के मैं बता भी सकता हूं कि ये जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन है ये कौन सा है, या कर्व इससे कौन सा बनेगा, नॉर्मल कर्व बनेगा, है ना। कर्व की भी बात हम कर सकते हैं साथ साथ में, यहां पर मैं लिख देता हूं। तो यहां पर ये कौन सा कर्व बनेगा, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व बनेगा, यानी कि यानी कि यहां पर क्या हुआ, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है। और मैंने पहले ही बोल दिया था सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन में skewness होता ही नहीं है, सो लैक ऑफ skewness. आगे समझ में। अब आइए हम यहां पर बात करते हैं एक और टाइप की फ्रीक्वेंसी की। अगर आपको इस तरीके से फ्रीक्वेंसी दे रखी हो, किस तरीके से दे रखी हो सर, आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी हो जैसे हंड्रेड, हंड्रेड से सीधा बढ़ के हो गया नाइन हंड्रेड, ओके, और उसके बाद में वो कम होना स्टार्ट हुआ, फिर हुआ वो, अ, हंड्रेड से सीधा नाइन हंड्रेड, तो ये पॉजिटिव, अ, डिस्ट्रीब्यूशन का सीधा सीधा मामला आपको दिख रहा है ना, हंड्रेड से सीधा नाइन हंड्रेड हो गया, फिर कम हुआ, फिर कम होते होते वो मान लेते हैं सिक्स हंड्रेड, फिर हाँ फाइव हंड्रेड, फिर फोर हंड्रेड, फिर थ्री हंड्रेड, ठीक है, ज़्यादा तो नहीं लिख दिया मैंने, यहाँ फाइव, ये फोर, ये थ्री को थोड़ा नीचे लिख देते हैं, थोड़ा थोड़ा, यहाँ फाइव हंड्रेड, फिर हो गया थ्री हंड्रेड, ये हो गया टू हंड्रेड और one hundred. One two three four five six seven, one two three four five six seven, सही है, ओके। तो ये जो ऑर्डर है ये आपको देखो कैसा दिख रहा है, ये पॉजिटिव है। अब आलोगे सर पॉजिटिव कैसे है, तो देखो ये बढ़ा कैसे, एकदम से इंक्रीज हो गया था ये देखो। तो यहां पर क्या skewness है? यस, कौन सी skewness है यहां पर? positive skewness है, यहां पर positive skewness है। और कर्व कौन सा बनेगा यहां पर? यहां पर पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन वाला कर्व बनेगा, ये देखो ऐसा बनेगा, ये, ये वाला बनेगा, पॉजिटिव एकदम से बढ़ गई और फिर फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे कम हो रही है, ओके ठीक। फिर आते हैं लास्ट, एक और फ्रीक्वेंसी लेते हैं। यहां पर हम क्या करते हैं, बढ़ा रहे हैं हंड्रेड, फिर टू हंड्रेड, फिर थ्री हंड्रेड, फिर फोर हंड्रेड, फिर हो रहा है फाइव हंड्रेड, और फिर उसके बाद जब कम होना स्टार्ट हुआ है ना, मैक्सिमम पॉइंट तक तो जाना ही है पहले, मैक्सिमम पॉइंट है इसका नाइन हंड्रेड, और नाइन हंड्रेड के बाद में जो डिक्रीज हुआ ना वो सीधा हंड्रेड आ गया। तो देखो बढ़ कैसे रहा है एकदम धीरे धीरे, और कम कैसे हो रहा है बहुत तेजी से। तो ये क्या है, नेगेटिव, आ, skewness बोलेंगे इसको, और ये असिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, हमने पढ़ा अभी तक। तो skewness कौन सा हो गया, negative skewness, और ये डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा हो गया, नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन। और एक चीज हमने और पढ़ी थी यहां पर, वो भी मैं इसके साथ में ही ऐड कर देता हूं, आपके काम आ जाएगी जब आप इसको लर्न करोगे तब एग्जाम टाइम में। यहां पर पोजीशंस क्या रहेगी एवरेजेस की, पोजीशंस ऑफ एवरेजेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पोजीशंस ऑफ एवरेजेस, यहां क्या एवरेजेस कौन से तीन एवरेज ले रहा हूं, अर्थमेटिक मीन, मीडियन और मोड। यहां पर क्या रहता है इक्वल। यहां पर क्या रहेगा पॉजिटिव में, जो आपका अर्थमेटिक मीन होगा वो मीडियन से और मोड से क्या होगा ज्यादा, है ना। और आपका जो यहां पर negative skewness जब आएगा तब आपका जो अर्थमेटिक मीन है वो आपके मीडियन से और मोड से क्या रहेगा कम। आया समझ में?
तो इस टेबल से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई है ना, काफ़ी आपको चीज़ें समझ आएगी। ओके, ठीक है बेटा। और एक चीज़ और है वो भी मैं आपको बता ही देता हूँ, वो भी ध्यान रखोगे तो आपको फ़ायदा ही होगा, और वो है आपका क्वार्टाइल से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं, वो भी बता देता हूँ मैं आपको। क्वार्टाइल, जब आपका skewness का आ, अभाव होता है, लैक ऑफ skewness होता है, यानी कि नॉर्मल जब डिस्ट्रीब्यूशन होता है और सारे एवरेजेस जब इक्वल होते हैं, उस समय आपका Q three minus median equal to ये होता है m माइनस क्यू वन, ये दोनों इक्वल होते हैं, ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल। और इसमें क्या होगा, जब क्वार्टाइल माइनस मीडियन और ये मोर देन होगा किससे, median minus Q one, Q one आ रहा है ना, या क्यू थ्री है। और इसके अंदर क्या होगा, जो क्वार्टाइल माइनस मीडियन ये कम होगा किससे, मीडियन माइनस क्यू वन के डेटा से। तो कुल मिला के आपका टोटली यहां तक skewness में जो भी थ्योरेटिकल पार्ट था वो कंप्लीट करा दिया है मैंने, और ये क्या होता है वो काफी हद तक आपको बहुत सारी चीजें समझ आई होगी।